दोस्तों इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे शुगर इंडुस्ट्री के लिए जैसे की बजाज हिंदुस्ता हो गया श्री रेन का शुगर हो गया इस तरीके की तमाम जितने भी कंपनीज हैं जो शुगर प्रोड्यूसर्स हैं इन सभी के लिए अच्छी खबर है लेकिन उस और बैल आइकन को जरूर हेट करिएगा और दूसरी रिक्विस्ट कि अगर आपको डिमेटियर फिटिंग काउंट ओपिन कराना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है दोस्तों आप लोगों को पता होना चाहिए कि भारत सरकार ने एथिनॉल ब् शुरू कर दिया है क्योंकि हमारे देश के अंदर जो हम पेट्रोल यूज करते हैं उसका मेजॉर्टी परसेंटेज जो हम दूसरे देशों से मंगाते हैं जिससे हमारे देश का पैसा दूसरे देशों में फ्लो होकर चला जाता है और जो फिसकल डेफिसिट है उसको बढ़ Fiscal Deficit को Reduce करके Zero की तरफ लेया पाएंगे अगर हम Fiscal Deficit को Zero नहीं करेंगे तो हम करजा अपने देश के उपर बढ़ाते जा रहे हैं जिससे हमें एक दिन ऐसी सिच्विशन फेस करना पड़ेगा जो पाकिस्तान कर रहा है पिछले कई दिन, कई एर से तो दोस्तों भारत सरकार पेट्रोल और डीसल के अंदर गैसोलीन के अंदर एथिनॉल ब्लेंड किया जाएगा और E10 का मतलब हुआ, E10 का मतलब होता है एथिनॉल ब्लेंड जो कपैसिटी है 10% की है अब हम E20 की तरफ मूव करने की कोशिश में है देखे, E10 यानि 10% एथिनॉल ब्लेंड पेट्रोल का टार्गेट हमने समय से पहले ही अचीव कर लिया है ये एक अच्छी खुश ख़बर है, अच्छी ख़बर है अब हम 20% एथिनॉल ब्लेंड पेट्रोल की तरफ अचीव करने की तरफ बढ़ रहे हैं जो एथिनॉल ब्लेंडिंग टार्गेट है 20% का इसको 2025-2026 का जो सेशन है उसी समय तक पूरा कर लेना है पहले 2030 तक का टार्गेट था लेकिन अभी इसको 25-26 तक जाते-जाते हर हाल में अचीव कर लेना है और ये एक एडिशनल happiness या एडिशनल pleasure है इन सारी companies को जो sugar producers है देखिए एथिनॉल ब्लेंडेट पेट्रोल जो होगा वो definitely आपकी vehicles को suit इसलिए कर रहा होगा क्योंकि आप जो गाडिया खरीदोगे आप जो गाडिया बन रही है वो इस purpose को ध्यान में रखते हुए बन रही है कि जो आप पेट्रोल उसमें use करोगे वो ethanol blended होगा और उसकी capacity 20% तक हो सकती है इसको ध्यान में रखते हुए ही बनाई जा रही है तो आप इस चीज़ को लेकर के परिशान मत होईए यह चीज़ आपको सरकार को पहले से पता है और सरकार ने government of India ने direct कर रखा है उनको पहले से इसके उपर काम करने के लिए राइट तो अगर आप देखें यहाँ पे तो ethanol जो है sugar से भी बनाया जाता है molasses भी बनाया जाता है grain से भी बनाया जाता है और इस तरीके से तमाम तरीके से ethanol को हम बनाते हैं और इसको petrol के अंदर blend करते हैं ताकि इससे हम अपने petrol को mix करके use कर सके ताकि हमारे जो dependency है वो दूसरे देशों से आने वाले petrol के उपर थोड़ी कम हो आप देखें यहाँ पे आपको बता दो अगर हमारा भारत देश अगर 20% ethanol blended petrol पे अगर चलता है तो उस case में हमें every year लगभग लगभग 10 billion liters ethanol की जरूरत पड़ेगी यह कोई खेल नहीं है 10 billion liters 10 billion liters की जरूरत पड़ेगी to achieve 20% blending target in India और यह एक बहुत बढ़िया opportunity है उन सारे sugar producers को आगे आगर के मदद करने के लिए देखे आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि पिछले कुछ सालों में financial year 2014 से लेके financial year 2021 तक इन साथ साल में 07 years में 3.6% मात्र ग्रोथ रही है sugar industries के लिए तो sugar industry के अंदर 3.6% की मात्र ग्रोथ होना क्या यह sufficient है बिलकुल नहीं है और साथ ही साथ यह भी ध्यान दीजे जब कुरोना वेरस आया तो यह situation और ज़्यादा खराब हो गई तो इस situation को अब जैसे जैसे economic activities open होई है वैसे वैसे चीजें बढ़ रही है demand बढ़ रही है और अब demand और तीजी से बढ़ गई है क्योंकि अब ethanol की हमें जरूरत है blending purpose के लिए so this is very good news for all sugar producers चाहे बजाज हिंदुस्ता हो चाहे sugar sugar हो चाहे हो कोई और sugar industries हो है ना इन सब भी के लिए एक बहुत ही good news है right और यहां पर आपको बता दूँ सरकार ने साफ साफ कहा है कि जो भी ethanol produce किया जाएगा उसको सरकार एक fixed rate पे खरीदेगी कोई भी ethanol बचेगा नहीं सारा का सारा ethanol खरीद लिया जाएगा देखे sugar का अपना एक session है आपको पता होना चाहिए October 1st 2021 स्वारी October से लेकर के September 30 तक यह एक sugar session माना जाता है तो इस sugar session के दौरान जो भी sugar produce होईगी जो भी ethanol बिसिकली sugar से जो बनेगा या जो भी और तरीके से बनेगा उन सारे quantities को सरकार एक appropriate price पे खरीद लेगी राइट और उसका proper तरीके से payment भी कर दिया जाएगा सरकार किसी भी तरीके से किसी के payment को रोकने की कोशिश नहीं करेगी यह सरकार ने पहले ही clear cut साफ कर रखा है राइट तो दोस्तो बस यही एक छोटी सी report थी मैंने आपको अपने language में समझाने की कोशिश करी मोटा मोटा I hope आपको यह समझ में जरूर आया होगा दोस्तों यहाँ पर सेंट्रम ब्रूकिंग एक एजनसी है यहाँ पर एक research firm है इन्होंने कुछ expectations किये हैं कि जो sugar session है ongoing sugar session season जो है इसमें inventory levels जो है expected है कि यह 83 days तक ही रह पाएंगे right और जो है meanwhile taking cue from the government's road map for ethanol blending बहुत सारे sugar manufacturers ने already significant expansions कर रखा है ethanol production के लिए right तो बहराल आपको मैं मोटा मोटा समझा चुका हूँ कि क्या actually मैं कहानी है ethanol blending को लेकर के और यह किस तरीके से sugar industries को benefit कर सकती है right so it's a very good opportunity for all of them अगर आपको यह content अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like कर दीजेगा और अपना ख्या लिखिए और चाहें तो आप share भी कर सकते हैं और लोगों में take care